Hello everyone, welcome to my channel Easy Learning. I am Unnati Mittal and आज जो हमारा चैप्टर है वो है Chemistry का एट्थ चैप्टर Redox Reaction. तो बहुत दिनों से वीडियो अपलोड नहीं हुए हैं, उसके लिए I am sorry, और उसके बहुत सारे कारण हैं, तो उसके बारे में बात ना करते हुए हम सीधे अपने टॉपिक पर आते हैं। तो पहला है Redox Reaction. हमें पता है, हमने लास्ट ईयर ही पढ़ा है कि जिस रिएक्शन में oxidation और reduction दोनों प्रोसेस होते हैं वो हमारे Redox Reactions होते हैं। Classification idea of redox reaction oxidation के बारे में है। Then reduction क्या होता है, removal of oxygen and addition of hydrogen, और oxidation में removal of hydrogen, addition of oxygen. Redox reaction in terms of electron transfer reactions. NCERT के सारे topics इसमें इंक्लूड हैं। इस पेज को मैंने स्कैन नहीं किया है क्योंकि वो डायग्राम इस पर क्लियर नहीं आ रहा था, इसलिए ये नॉर्मल है। ये डायग्राम आपकी बुक में भी है। बुक में एक दो एग्जाम्पल और दिए हुए हैं, मैंने एक ही लिया है जिंक और कॉपर वाला, आप चाहें तो और ऐड कर सकते हैं। Then है oxidation number. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके पास वाले bell icon को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर कर लीजिएगा। स्टॉक नोटेशन। और वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ नीचे जो लाइक बटन है उसको ब्लू में टर्न कर दीजिएगा। टाइप्स ऑफ Redox Reactions आपने लास्ट ईयर पढ़े हैं। तो पहला हमारे पास कॉम्बिनेशन रिएक्शन, जिसमें दो या दो से ज़्यादा एटम्स और मॉलिक्यूल्स मिलके एक कंबाइंड प्रोडक्ट तैयार करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं A plus B gives rise to C, दो है इसमें और हमारा एक प्रोडक्ट बन के आता है। डिकम्पोजिशन में उसका उल्टा होता है, एक रिएक्टेंट होता है और हमारे पास उसके दो प्रोडक्ट बनकर आता है। सेकेंड थर्ड है डिस्प्लेसमेंट, इसमें एक दूसरे को आयंस रिप्लेस्ड हो जाते हैं। इसके टू पार्ट्स हमारे पास, एक है मेटल डिस्प्लेसमेंट, एक है नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट, ये आपने लास्ट ईयर नहीं पढ़ा है। फोर्थ है डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन, काफ़ी नेशन नेशन हो रहा है ना। Now balancing of redox reaction, तो दो मेथड्स होंगी, oxidation number method और आयन इलेक्ट्रॉन मेथड, जिसको हम हाफ रिएक्शन मेथड भी कहते हैं। तो फर्स्ट है oxidation number method, उसके कुछ स्टेप्स हैं, बुक में फाइव या सिक्स हैं, मैंने उसको शॉर्ट में करके इसे स्टेप्स में कन्वर्ट कर लिया है। सेकंड है हाफ रिएक्शन मेथड, दोनों में एसिडिक और बेसिक मीडियम में हाइड्रोजन एटम का बैलेंसिंग।
नेक्स्ट टॉपिक है redox reaction as the basis for titration. आप देख सकते हैं कि सारे टॉपिक आपको एनसीईआरटी में मिलेंगे, ऐसा एक भी टॉपिक नहीं है जो एनसीईआरटी में ना हो। Now redox reaction and electrode process, इसके अंदर पहली चीज़ आएगी रिडॉक्स कपल। नेक्स्ट टॉपिक है इसी के अंदर हमारा इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, जिसको गैल्वेनिक सेल भी कहते हैं, उसी के जस्ट अंदर आएगा electrolytic cell. Features of electrochemical cells, तो उसका एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाया हुआ है इसमें, तो उसका पूरा डिटेल है। ये जो सॉल्ट ब्रिज यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये डायग्राम भी आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगा। अगर इसमें क्लियर ना हो रहा हो तो आप अपनी एनसीईआरटी बुक में देख सकते हैं। देन इस एक्सपेरिमेंट से क्या ऑब्जर्व किया वो है। नेक्स्ट टॉपिक है इलेक्ट्रोड्स पोटेंशियल। फैक्टर्स किस पे डिपेंड होता है, कंसंट्रेशन ऑफ आयंस, सॉल्यूशन में आयंस का कितना कंसंट्रेशन है और मेटल के नेचर पे और उसके आयंस पे। नेक्स्ट है electromotive force and the last topic is standard electrode potential. इसी के अंदर हमारा एक टॉपिक और आएगा स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। तो ये सारे टॉपिक एनसीईआरटी में इंक्लूड हैं। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, और वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आखिर आप इतना तो कर ही सकते हैं, जब मैं आपके लिए इतना मेहनत से नोट्स बना रही हूँ, तो आप एक सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दीजिए और उसके पास वाले bell icon पर भी ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी मैं अपने नोट्स अपलोड करूँ आपके पास पहुँच जाए और आपके, आप भी अपना काम आसानी से कर सकें। So thanks for watching this video. जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।